तो स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों अगर आपके पास कंप्यूटर या लैप्टोप नहीं है और आप अपने मॉवाइल को ही कंप्यूटर बनाना चाहते हैं आपका जो मॉवाइल यो कंप्यूटर की तरह वर्क कैसे करें ये जानने के लिए आप मेरा वीडियो सुरूर से अंतक जरूर देखिए तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो आप पहले सब्सक्राइब कर लीजिए तो सबसे पहले आपको एक अप्लिकेशन अपने फॉन में इंस्टॉल करना है वह अप्लिकेशन आपको प्ले स्टॉर पे नहीं मिलेगा इस अप्लिकेशन का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्रिशन में दे दिया हूँ आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं या नहीं तो आप Chrome Browser या Google ओपन कर लीजी दोस्तो गूगल ओपन करने के बाद आपको सर्च करना है Android Windows 7 Android Windows 7 तो दोस्तो यह जब आप सर्च किजिएगा तो सबसे उपर में जो लिंक आएगा डाउनलोड रियर विंडोज 7 लैंचर फोर अन्रोड तो आपको सबसे उपर लिंक पे किलिक कर देना है यहां करने के बाद कुछ इस तरह से जैसा कि आप देख सकते हैं यह तो सबसे नीची आपको आना है सबसे नीची आने पर एक डाउनलोड का आपको अन्रोड मिलेगा जैसा कि आप देख सकते हैं मैं पहले से ही कर लिया है install तो दोस्तों चलिए आप इसको open करते हैं और देखते हैं mobile computer की तरह work कैसे करता है तो ये application मैंने open कर लिया है то दोस्तों आप देख सकते हैं ये mobile आपका computer में convert हो जाएगा आपका mobile computer की तरह work करेगा तो दोस्तों जैसा ही आप देख सकते हैं यह arrow यह arrow जो है इस arrow की मदद से आप जिस भी चीज़ पे क्लिक करना चाहते हैं आप वहाँ क्लिक करके open कर सकते हैं तो दोस्तों सबसे उपर आपको computer मिल रहा है और fit settings, recycle, program, internet, clear, phone, message तो दोस्तों यहां से आप computer पे जब आप क्लिक कीज़ेगा तो यह देखिए computer पे क्लिक करने के बाद बिलकुल computer की तरह, windows की तरह यह आपका जो mobile है इसमें भी local disk C और local disk D की तरह आएगा तो यहां से आप अपना file open कर सकते हैं और फिर control पे, control पे क्लिक करने के बाद देखिए date, display, sound, input, application, bluetooth, storage यह बहुत सारा AI यहां पे option तो आप यहां से देख सकते हैं आप यहां क्लिक करने के बाद आपको जो भी open करना है आप जो है open कर सकते हैं तो दोस्तों फिर जो है date या time तो आप date time पे क्लिक कर सकते हैं settings, कुछ settings करनी है आप phone में तो यहां setting पे क्लिक कर सकते हैं internet के लिए internet पे और फिर phone करने के लिए phone पे जो आप किलिक कीजिएगा तो आपका जो है phone, यह phone यहां से आप phone भी कर सकते हैं मेसेज आया तो मेसेज पर अपको किलीख करना है इसको आप डिलीट कर दीजिए और नीचे वाइफाई वाइफई पर किलीख करने पर आपको वाइफाई पर ही आ जाएगा और वाइवरेशन वालियूम अपडाज, यह देखे वालियूम अपडाज कर सकते हैं आप यहां से तो दोस्तों यह जो है एप्लिकेशन बहुत ही बढ़िया अप्लिकेशन यह आपके फॉन को लुक को काफी चेंज कर देगा आपका जो मुवाइल है वह कंप्यूटर की तरह काम करने लगेगा तो इस एप्लिकेशन को आप जो इंस्टॉल कर कीजिए और हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए